Hello everyone, welcome to your class, we are from Physics Academy, do like and subscribe our channel for support our community and please share your comments in the comment box So this is your educator Tanmay Das, all India rank 336 ingest and cracked jam and gait exam also So basically, आज हमारा Mathematical Physics के class में हम सिखने बाले है 4S series, ठीक है? तो इसे पहले class में हमने सिखने ले थे Matrix, Complex Analysis and Vector, ठीक है? तो आज हम फुरिया series में Basic से स्टार्ट करेंगे और धीरे-धीरे Advanced तक बढ़ेंगे, ठीक है? तो ये रहा कुछ exam की schedule, अगर आप इन में किसी भी entrance exam की तैरी कर रहे हैं, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही important होगा because Math Physics अभी entrance exam में पूछा जाता है और एक major subject भी है, तो आपको तो ये मैथ Physics का portion जरूर ही करना होगा तो ये है कुछ schedule हमारे physics academic के तरफ से, जहाँ पर आपको July, August, September, मतलब तीन महीनों के अंदर पूरा IIT jam and बाकी सारे MSC entrance exam की syllabus complete कर भाया जाएगा, वो भी बिल्कुल free में class अभी start है, और आगे भी ऐसे ही August और September महीना पर भी ये class continue रहेगा, और September के end पर आपका पूरा IIT jam and बाकी सारे MSC entrance exam की syllabus complete हो जाएगा, with assignments and PUIQ की solution के साथ, ठीक है, now we quickly start our class, but one thing, जो जो बच्चे हमारे साथ जूड़ना चाहते हैं, बुख screen पे दिया हुआ QR code या फिर इस link पर जाकर हमारा telegram and whatsapp group join कर सकते हैं, अब हम telegram के साथ साथ whatsapp पर भी active हैं, तो description box चेक के जिए, वहाँ पर आपको हमारा whatsapp and telegram group का link मिल जाएगा, कोई भी doubt हो question की regarding या फिर exam की regarding, तो आप हमारे group पे question पुछ कर अपना doubt clear कर सकते हैं, इसके साथ साथ आपको group में मिल जाएगा बहुत चारे assignments and pre-UIQ की solution and daily basis में अपना doubt clear करने का session, so join our group and also subscribe our channel for support our works, ठीक है, तो start करते हैं आज का class, तो आज हम math page में एक नया portion या फिर नया chapter start करेंगे, जो है हमारा furious series, ठीक है, तो furious series में हम basic से start करेंगे और धिरे-धिरे advance तक आगे बढ़ेंगे, ठीक है, तो furious series start करने से पहले हम जान लेते हैं कि periodic function है क्या, ठीक है, तो basic पहले सिख लेंगे, ठीक हम उसके बाद हम आगे बारेंगे, फुरिया series में, तो periodic function क्या होता है, function, function, that repeat, that repeat itself, after some, equal, interval. okay, sorry, wait a second, interval, okay, तो इसका मदलब क्या हुआ, periodic function, एक ऐसा function होता है, जो कुछ time के बाद, या कुछ interval के बाद, फिर से हमें वही, जो value पहले मिल रहा था, उसको बापस से हमें वही value दे देता है, ठीक है, माल लीजिए, ऐसा एक function, f of x, ठीक है, जो है, function x, plus t, okay, plus function x plus 2t, ठीक है, of period, okay, period t, ठीक है, तो इस function में आप देखिए, कि ये function x plus t है, ये function x plus 2 है, 2t है, तो इसका मतलब क्या हुआ, ये t period के बाद-बाद, फिर से हमें वही value repeat कर रहा है, ठीक है, तो एक period के बाद-बाद, हमें वही value फिर से मिल रहा है, ठीक है, तो ये तो हो गया, ये function की बाद, ठीक है, actual live में किया ऐसा कोई function होता है, हाँ, जरूर होता है, example देख लेते हैं, ठीक है, तो जो हमारा example है, पहले बाला, वो है, sin x and cos x, ओके, कैसा, देखिए, sin x क्या होता है, sin x ही मान लेजिए, जब हमारा x का value, x का value, अगर हमारा 0 हो, तो sin x हमारा क्या आता है, sin x क्या आता है, 0 देता है हमें, जब हमारा x का value 5 by 2 आता है, तो हमें क्या देगा, 1 देगा, जब हमारा value क्या आएगा, पाई आएगा, तो हमारा sin का value क्या आएगा, 0 आएगा, फिर अगर 3 पाई बाई 2 आया, ठीक है, तब हमें value क्या देगा, माइनस 1 देगा, ठीक है, फिर हमारा value आगर 2 पाई आ जाए, तो हमें क्या value देगा, 0 वैल्यू देगा, ठीक है, ऐसे यह repeat होगा, ठीक है, cos x के लिए क्या होता है, cos x के लिए 0 के लिए हमें 1 देता है, पाई बाई 2 के लिए 0 देता है, पाई के लिए, minus 1 देता है, फिर 0 देता है, फिर हमें देता है 1, ठीक है, तो एक चीज़ नोटिस कीजिए, यहाँ पर 0 है, फिर कब हमें 0 मिल रहा है, यहाँ पर, और फिर 0 मिल रहा है, यहाँ पर, तो देखिए, πाई के difference पे हमें sin पे फिर से वही value मिल रहा है मतलब जब x का value 0 है तब 0 मिल रहा है जब πाई है तब भी 0 मिल रहा है और जब 2 πाई है तब भी हमें 0 मिल रहा है ऐसे ही cos x के लिए देखे जब 0 था तब 1 πाई के लिए यहाँ पर minus 1 और 2 πाई के लिए 1 यहाँ फिर 0 के लिए चेक के लिए यहाँ पर minus 1 है तो आपको confusion आ जाएगा 0 के लिए πाई बाई 2 पर हमें 0 मिल रहा है और 3 πाई 2 के लिए हमें 0 मिल रहा है इसका difference क्या है यह दोनों का πाई है और देखिए इन दोनों में difference क्या है इन दोनों में भी difference है pi ओके और 1 अगर देखिए अगर आप 1 का value चेक किजिए कि यहां से 1 हमें कब repeat में मिल रहा है 1 हमें मिल रहा है 2 pi पर difference पर और sin पर भी हमें 1 कब मिलेगा जब हमारा period हो जगा 2 pi तब हमें क्या मिल रहा है फिर से 1 मिल रहा है तो एक चीज़ नोटिस किजिए sin x and cos के लिए हमारा period का हो रहा है t equal to 2 pi हो रहा है क्योंकि 2 pi के difference पर ही हमें 1 फिर से मिल रहा है अब देखिए next एक example ले लेते हैं tan x and cot x ठीक है तो tan x and cot x में हमारा period क्या होता है pi क्योंकि pi के difference पर ही आपको फिर से वही answer मिल जाएगा तो अब एक आसान सा question देख लेते हैं period function के उपर तो आपको दिया गया है कि sin 3x slash 2 pi यह आपको दिया गया है और question है find period तो आपको period find करना होगा तो अब हमें इसको कैसे कैसे सकते हैं तो अब देखिए wait a second अब देखिए हमें दिया गया है function sin 3x plus 2 pi अब अगर आप यह 3x 2 pi में 3 common ले ले sin 3x plus 2 by 3 pi अब अगर इसको हम दूसरे तरीके से लिखे कैसे कि sin 3x plus 2 pi को ऐसे लिखे देखिए sin 3x तो यह क्या सही है देखिए हमारा sin में period क्या था 2 pi का तो 3x plus 2 pi करने से हमें क्या मिलेगा फिर से sin 3x ही मिल जाएगा क्योंकि हमारा sin का time period होता है 2 pi तो sin 3x plus 2 pi को हम क्या लिख सकते है sin 3x अब sin 3x 2 pi हमने क्या लिखा था यह form में तो इसको convert कर लेते हैं क्या मिलता है sin 3 common x plus 2 by 3 pi ठीक है equal to sin 3x अब देखिए अगर 3x को हम function of x माल ले ठीक है तो हम क्या लेक्ष सकते है function of x plus 2 pi by 3 equal to function x मिल रहा है हमें ठीक है तो एक चीज़ देखिए function x plus 2 by 3 equal to function x मतलब यह 2 pi by 3 के time period से हमें बापस से function of x मिल रहा है तो इहां से आपको पता चल जाएगा कि इसका time period है हमारा 2 pi by 3 तो आपको आ गया एक function का time period कैसे निकाल सकते है यह आपका basic है यह 11-12 में भी पूछा जाता है basics हम पहले कर ले तो फिर से हमने धीरे-धीरे आगे बढ़ेंगे तो अब आगे बढ़ते है तो एक चीज़ देखिए हमने तो कर लिया एक value का मतलब sin 3x plus 2 pi का तो अगर आपको दिया जाए कि sin n pi x divided by l तो अब इसका period क्या होगा period तो इसका period हो जाएगा आपका wait a second आपको पता क्या है sin का वैसे period क्या होता है sin के लिए 2 pi होता है ठीक है और आपको दिया गया है sin n pi x divided by l तो इसका time period आपका आ जाएगा 2l by n यह जो term आपको मिल रहा है sin n pi x by l यह आपको furia series में बहुती बार आपको मिलेगा करने के लिए तो इसको थोड़ा सा ध्यान रखेंगे या फिर आपको बाद में यह ध्यान भी रख जाएगा तो अब आगे बढ़ते हैं हमारा जो next topic है furia series expansion जिसके उपर है हमारा chapter वो हम कर लेते हैं तो furia series expansion क्या होता है कि non sinusoidal sinusoidal periodic function तो furia series expansion क्या होता है non sinusoidal periodic function या फिर इसको हम क्या कह सकते है sum of sines okay and cosines cosines या फिर exponentsia okay exponentsia तो actually हमारा furia series है क्या तो actually जो definition है उसको छोड़ दी दिए basic word में furia series expansion हमारा होता है कि अगर आपको एक function दिया गया है उसको आप shine and cosine में उसको expand कर सकते हैं या represent कर सकते हैं furia series के इस्तेमान से तो मान लिजिए आपको एक function of x दिया गया है तो आप इसको expand कर सकते हैं a0 by 2 plus summation n equal to 1 2 infinite a n cos n pi x divided by L ठीक है, प्लास सामेसान n equal to 1 to infinite pn sin n pi x divided by l, ठीक है, तो एक function को आप Fourier series में ऐसे expand कर सकते हैं, ठीक है, यह हो गया आपका basic form of Fourier series expansion, तो आप एक चीज़ नोटिस कीजिए, wait a second, तो देखिए, पहले थो हमारा function क्या था, x का x function था, लेकिन आप आप क्या कर रहे हैं, आप उस function को आप cos and sin के term में expand कर पा रहे हैं, ठीक है, तो यही है हमारे Fourier series expansion का इस्तेमा, कि एक function को आप sin and cosine में expand कर सकते हैं, ठीक है, तो इसमें आप क्या देख सकते हैं, जो हमारा Fourier coefficient है, वो क्या क्या है, Fourier coefficient, वो है a0, an and bn, ठीक है, यह जो टीनो टार्म है, an, bn and a0, यह है हमारा Fourier coefficient, ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं, next जो है application, यह Fourier series expand को हम किस-किस कामों में apply कर सकते हैं, तो application, ठीक है, तो पहला जो application है, वो है, और ac star kids, electronics में, ac star kids में, Fourier expense हमें बहुत काम आता है, जब हम august महिने में electronics पढ़ेंगे, तो आपको पता चल जाएगा, ठीक है, next, next है a0 से आपको पता चल देगा, dc term, okay, dc term, या फिर constant term, okay, फिर तीसरा, an and bn होता है, fundament, fundament, frequency, frequency, या फिर lowest frequency, okay, और चौथा point, वो है, an, cos, n pi x divided by l, या फिर, pn, sin, n pi x divided by l, क्या देता है आपको, overtune, ठीक है, तो देखिए, यह जो हमारे Fourier series experience का जो basic form था, उसमें देखिए, हरी एक चीज का एक application है, a, 0, an, bn, an, cos, n pi x, l by l, बाब, bn, sin, n pi x by l, ठीक है, तो हर एक चीज का एक application है, ठीक है, तो जब हम इसको advance तक बढ़ेंगे, तो आपको धीरे-धीरे इसका application समझे में आ जाएगा, ठीक है, तो चलिए, आप आगे बढ़ते हैं, तो देखिए, एक चीज, आपने इससे पहले जब complex analysis कर रहे थे, तो आपको दोनों expand का process मिला था, एक ता tailor series, एक ता lawrence series, तो sir, हमें जब tailor series पता हिया है, तब हम furia series क्यों करें, तो देखिए, जो हमने करें थे, tailor series, ओके, तो tailor series किस का आप में यूज होता है, tailor series होता है, function, अगर हमारा derivative, ठीक है, derivative and continuous हो, continuous, ठीक है, किस function पर हमारा tailor series होता था, अगर हमारा function क्या होता था, analytic होता था, ठीक है, तब हम tailor series यूज करते थे, अगर non-analytic होता था, तब हम क्या करते थे, हम lawrence series यूज करते है, तो देखिए, tailor series होने के लिए, हमारा, क्या होना चाहिए, function पहले तो derivative होना चाहिए and continuous होना यह दोनो रूल आपको follow करना पड़ेगा ठीक है लेकिन यह furia series में extra हमें क्या मिल रहा है furia series okay furia series में हमें क्या मिल रहा है कि furia series से आप both continuous and discontinuous okay discontinuous spelling को छोड़ दीजे discontinuous function work इसका मदलब क्या हुआ अगर हम trailer series करना चाहिए trailer series हम तभी expand कर सकते है अगर हमारा function continuous हुआ तो furia series हम continuous function के लिए भी use कर सकते है and discontinuous function के लिए भी हम इसको expand कर सकते है तो इसलिए हम furia series को इस्तेमाल करें ठीके तो चलिए furia series के बारे में और कुछ जान लेता है तो अब बारी है calculate sorry wait a second calculate coefficient किसका coefficient furia series का coefficient जो है उसको अब हम calculate करने बाल है ठीके तो हमारे furia series में coefficient क्या किया था a0 aN and bN यह तीनों coefficient था तो चलिए अब इन तीनों का तीनों को हम calculate कर लेते हैं ठीके पहले है a0 a0 क्यास से calculate कर सकते है 1 by L integration minus L to L function of X dx ठीके for limit minus L to L ठीके तो अगर आपको एक function दिया गया है f of X and आपको कहा गया है कि उसको expand करिए expand for limit okay minus L to L ठीके इस limit के लिए आपको अगर एक function of X को expand करने को कहा जाए तो उसमें a0 होगा इस form में ठीके अब आगे बढ़ते हैं next coefficient हमार क्या है an तो an हम कैसे expand कर सकते हैं वो हो जाएगा 1 divided by L minus L to L function of X पॉश in by X divided by L TX ओके यह होगी आपका an अब तीसरा जो हमारा coefficient है वो क्या है वो है bn तो चलिए bn को calculate कर लेते हैं तो basically यह तीनों coefficient ही आपको ज़रुद होता है अगर आप इन तीनों coefficient को जान लेते हैं तब अब क्या करेंगा तब आप जो हमारा form था यह वाला इसमें सिर्फ a0, an and bn का आपको value put करना होगा और आपका answer आजाएगा तो यह रहा तीनों coefficient अब अलग-अलग limit के लिए हम इसका form देख लेते हैं तो यह था आपका क्या था minus l to l अब आगे बढ़ते हैं wait a second तो अगर आपका limit हो अगर आपका limit हो if limit कहां से 0 to 2 l पहले हमारा क्या था minus l to l तक अब हमारे limit है क्या 0 to 2 l तो अब क्या होगा हमारा जो a 0 होगा वो होगा क्या 1 by l ठीक है 0 to 2 l function of x tx यह हो जाएगा a n क्या होगा a n आपका हो जाएगा 1 divided by l 0 to 2 l function of x cosh n pi x divided by l tx and p n आपका हो जाएगा 1 by l integration 0 to 2 l function of x sin n pi x divided by l होगा l tx तो यह हो गया आपका अगर 0 to 2 l का limit हो तो आपका तीनो कोफिसेंट का value ठीक है अप wait a second अब अगर हमारा limit हो if limit क्या होआ 0 2 2 pi by omega ठीक है अगर हमारा limit क्या होआ 0 to 2 pi by omega तो हमें जो कोफिसेंट हमारा जरूरत है वो क्या हो जाएगा a 0 हमारा हो जाएगा 1 divided by pi by omega integration 0 to 2 pi by omega f of x tx ठीक है यह आपका पहला कोफिसेंट हो गया दूस्टा कोफिसेंट क्या होगा an जो हो जाएगा आपका 1 divided by pi by omega integration 0 to 2 pi by omega f of x ठीक है kosh n क्या था n pi x के जाएगा 2 pi by omega sorry wait a second n pi x divided by यहाँ पर क्या हो जाएगा pi by omega यह हो जाएगा आपका तो यह क्या जाएगा dx तो इसको अगर आप calculation कर ले तो आपके क्या मिलेगा omega divided by pi integration 0 to 2 pi by omega function of x cos cos यहाँ पर pi pi तो आपस में कट जाएगा तो आपको मिलेगा n omega x tx ठीक है तो अब next जो है coefficient bn bn क्या होगा अब bn आपका हो जाएगा wait a second तो bn होगा आपका equal to 1 divided by pi by omega जैसे था integration 0 to 2 pi by omega and यहाँ पर क्या हो जाएगा function of x cos n omega x sorry यह sign हो जाएगा wait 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 a second क्या हो जाएगा आपका यहाँ पर function of x sin n omega x tx ठीक है तो यह मिल गया आपको तीनों coefficient ठीक है तो यह हो गया आपका 0 to 2 pi by omega के लिए limits limit के लिए आपका तीनों coefficient ठीक है तो अब आगे बढ़ते है यह जो आपको limit दिया गया है वो है wait a second कि function of t for limit minus pi by omega and 2 pi by omega तो इसके लिए आपको coefficient निकालना होगा तो coefficient क्या क्या हो जाएगा पहला कोफिसेंट a0 a0 आपका हो जाएगा omega by pi integration minus pi by omega 2 pi by omega f of t cos n omega t tt wait a second यहाँ पर हमने गल्टी कर दिया यहाँ पर a0 में हमारा cos का नाम नहीं आता तो यह क्या हो जाएगा function of t dt ओके तो इसको ठिक कर लेते हैं f of t dt और आपका a n क्या आजाएगा a n आपका हो जाएगा omega by pi integration minus pi by omega 2 pi by omega और function of t cos n omega t dt and pn आपका हो जाएगा pn आपका हो जाएगा omega divided by pi integration minus pi by omega 2 pi by omega और यह आपका हो जाएगा function of t sin n omega t dt तो यह आपका आगिया तीनो कोफिसें इसके लिए limit minus pi by omega 2 pi by omega ठीक है तो अब देखिए हमने निकाल लिया किया चारो लिमिट के लिए हमारा जो कोफिसेंट होगा वो देखिए पहले हमने क्या किया यह तो हमारा था इससे पहले एक था वो किया था minus l to l यहाँ पर देखिए 1 by l फिर हमने क्या किया हमने किया 0 to 2 l फिर हमने किया 0 to 2 pi by omega फिर फिर next page पे हमने क्याट दिया minus pi by omega 2 pi by omega ठीक है तो अब एक चीज़ notice किजी यह कैसे हो रहा है ठीक है तो देखिए यह जो आपका इसको थोड़ा सा दूसरे color में कर ले दे तो देखिए यह जो आपको l है ठीक है या फिर pi by omega है यह किया है देखिए आपका जो limit है 0 to 2 l यह या फिर इस से कर लेता है ठीक है 0 to 2 pi by omega ठीक है तो 0 2 2 pi by omega तो यह जो पूरा term है 0 to 2 pi by omega यह पूरा है आपका 2 l ठीक है तो 2 l आपका क्या हुआ 0 plus 2 pi by omega जो आपको देगा क्या 2 pi by omega अब यहाँ पाद देखिए 1 by l कर रहे है ठीक है लेकिन 2 l है हमारा 2 pi omega तो l हमारा क्या है 2 pi by omega into half तो क्या मिलेगा आपको pi by omega तो यही कर रहे हैं 1 by pi by omega और function of 1 अब देखिए यहाँ पर भी 1 by pi by omega अब यहाँ पर देखिए cos में क्या था n pi x divided by l तो हमने वह ही किया n pi x divided by l के जगा हमने क्या लिग दिया pi pi by omega और calculation कर लिए हमें मिल गया या फिर यह जो हमारा basic formula था minus l to l अगर आप कोई भी form अच्छे से सिख ले तो आपको बाकी limit के लिए वो याद नहीं रखना परेगा ठीक है वो अच्छे से आपको ध्यान चलना जाएगा सिर्फ आप limit के जगा value put कर देगा तो चारो limit के लिए आपको मिल गया अपना coefficient अब आगे बढ़ते हैं ठीक है तो एक चीज़ इसके साथ लिग ली दिए कि हमें क्या-क्या formula एक तो आपको एक sign का form मिल रहा रहा था and cos का form मिल रहा था आपको यह sin and cos ठीक है तो sin and cos are ortho normal ठीक है यह जो furia series में sin and cos का जो term होता है वो क्या है वो ortho normal होता है ठीक है तो आपको पता ही चल रहा है कि एक furia series को निकान ले के लिए हमें कितना सारा integration करना परेगा basically तो आपको तीन integration करना ही होगा ठीक है तो आप इन तीन integration करने के लिए हम कुछ tricks को use करेगे क्योंकि exam में हमें time भी बैचाना है ठीक है तो useful कुछ integral हम कर लेते हैं तो headline लिग लेते हैं कि useful useful integral okay तो useful integral देख लेते हैं जिससे आपको करने में आसानी हो पहला जो है ठीक है पहला जो है अगर आपका limit हो जाए a to b ठीक है sin n pi x divided by l t x या फिर आपका हो limit a to b cos n pi x divided by l t x तो आप क्या करेंगे equal to 0 होगा इसके लिए अगर function of x आपका limit हो a to b और 2l आपका हो b minus a ठीक है यह थोड़ा सा आपको ध्यान रखना पड़ेगा ठीक है अब इसके बाद दूश्रा जो आपको useful integral है वो क्या है integration a to b sin n pi x divided by l into sin m pi x divided by l या फिर integration a to b cos n pi x divided by l into cos m pi x divided by l t x इसके यह आपको क्या देगा यह आपको 1 देगा if m equal to n हो जाए और 0 कब देगा अगर if m not equal to n हो तो यह दोनों चीस आपको ध्यान में रखना पड़ेगा अगर m equal to n हो तो आपको यह integration के result 1 लिख देना है अगर m not equal to n हो तो आपको direct आप 0 लिख देंगे ठीक है तो इससे आपका time भी बच जाएगा अब तीसरा useful integral क्या है अगर आपका limit हो a to b sin m pi x divided by l into cos n pi x divided by l ठीक है तो वो क्या हो जाएगा आपका वो हो जाएगा आपका equal to 0 ठीक है यह आपको याद रखना होगा यह तीनों integration जो आपको बाज में बहुत ही ज़्यादा इस्तेमाल करना होगा ठीक है और कुछ useful देख लेते हैं चौथा अगर आपका limit हो मानले जिरो टू ठीक है और दिया गया है sin square n pi x divided by l dx या फिर 0 to b cos square n pi x divided by l तो आप क्या करेंगे diet कर देंगे by 2 इसके answer आएगा ठीक है तो यह एक term भी आपको बहुती बार करना होगा इस integral में और एक फिव्ट जो है cos n pi ठीक है कौन cos n pi का value आपको क्या देगा minus 1 whole to the part n and sin n pi का value आप क्या मिलेगा आपको equal to 0 ठीक है तो यह कुछ-कुछ useful integral है हमारा इसको आपको ध्यान में रखना होगा ठीक है इसको ध्यान में रखने से आपका question बहुत ही जल्दिया solve हो जाएगा ठीक है तो चलिए है आपका even function तो even function आपका क्या होता है आपको पता ही है कि even function हम एक function के even function कब कहते है जब function of minus x equal to हमें दे function of x ठीक इसका मतलब क्या है इसका मतलब है अगर आप एक sign का grab drop करें यह हो गया आपका x axis यह हो गया आपका y axis ठीक है तो sign का grab कैसे होता था wait a second कुछ ऐसा ऐसे high फिर ऐसे down ठीक है ऐसे ही होता था हमारा sign और यह भी आगे ऐसे आगे बढ़ता था ठीक है तो यह हो गया आपका sign का grab तो अब देखिए sign शॉर्ड यह sign का grab नहीं यह cos का grab cos theta का graph क्यों cos theta graph क्योंकि जब हमारा x 0 है तब हमारा one value दे रहा है तो यह किसका graph होगा यह cos का graph होगा तो देखिए यहाँ पर जो हमें graph मिल रहा है वो क्या है symmetric about x equal to 0 जैसे example cos x जो हमने graph में देख लिए कि यहाँ पर देखिए x equal to 0 पर हमारा graph क्या होगा होगा है symmetric होगा है तो ऐसे function को हम कहते है even function तो आप odd function देख लेते हैं odd function किसको कहते हैं odd function तो odd function का हमारा basic formula क्या होता है अगर function of minus x equal to हमें दे क्या minus of function x तो उसको हम क्या कहेंगे उसको हम कहेंगे odd function तो इसमें क्या होगा anti symmetric about x equal to 0 तो तो यह हो गया अब sin x का graph कैसा होता है कुछ ऐसा wait a second draw कर ले पहले यह हो गया आपका sin x का graph sin x यह हो गया दोनों तरफ high था लेकिन यहां पर देखिए हमारा जो graph है वो क्या है entry symmetric तो हमारा sin x क्या हुआ sin x equal to हो गया हमारा odd function यह आप example के तोर पे दिख लेंगे तो अब even function and odd function होने से हमें क्या फाइदा है तो इससे कुछ जूरे हुए function का यूच तो चलिए इसको थोड़ा note लिख लेते हैं क्या है note तो पहला जो है अगर limit हो जाए आपका minus l to l function of x dx वो हो जाएगा to 0 to l function of x dx इसके लिए for even function even function के लिए हमारा यह हो जाएगा अब दूस्रा दूस्रा क्या है अब का a0 क्या हो जाएगा 1 divided by l integration minus l 2l यह तो आपका basic formula होता होए function x dx यह क्या हो जाएगा 2 divided by l 0 to l function of x dx किसके लिए even function के लिए even function a n आपका क्या हो जाएगा a n आपका हो जाएगा 2 by l 0 to l function of x cos n pi x divided by l dx यह आपका हो जाएगा bn आपका हो जाएगा bn क्या था 1 by l minus l 2 l function of x sin n pi x divided by l dx यह आपका हो जाएगा equal to 0 for event function ठीक है तो आपको इहाँ से क्या मिला इसको थोड़ा सा note करके लिग लीजिए कि for event function ठीक है a 0 not equal to 0 a n not equal to 0 and bn equal to 0 ठीक है तो इससे आपको यह easy होगा कि अगर आप function को करने से पहले एक बाद check कर लीजिए कि वो event function है या odd function तो उससे आपको bn का calculation ही नहीं करना परेगा ठीक है कि अगर आप function को calculate कर ले कि वो function event होड़ा है तो सिर्फ आपको a0 and an find करने से आपका answer मिल जाएगा bn को आपको find नहीं करना परेगा ठीक है क्योंकि bn हमारा क्या होता है 0 होता है ठीक है तो यह आपको आसानी हो जाएगा अब आगे बढ़ते हैं अगर हमारा function जो है minus l 2l function x tx ठीक है यह कैसा function हो जाए odd function odd function तब पीछले जो हमने करेते यह सब देखिए सब क्या है सब even function के लिए करेते odd even function अब check करते है odd function के लिए तो odd function में हमारा a0 के आएगा a0 आएगा 1 divided by l minus l by l function of x tx यह होता है आपका basic तो यह हो जाएगा आपका 0 ठीक है a n क्या होगा 1 divided by l minus l 2l function of x cos n pi x divided by l tx यह आपका basic formula होता है यह क्या हो जाएगा odd function के लिए यह भी हो जाएगा आपका 0 and bn bn का आपका जो basic formula होता है वो है 1 by l minus l 2l function of x sin n pi x divided by l tx यह क्या हो जाएगा यह हो जाएगा 2 by l 0 to l function of x sin n pi x divided by l tx यह form आपका आजाएगा तो आप यहां से क्या note कर पार है for odd function और odd function आपको क्या मिल रहा है a 0 equal to 0 an equal to 0 and bn not equal to 0 ठीक है तो यह दोनों चीज़ आपको थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा question को easy करने के लिए कि अगर आप पहले चेक कर लें कि आपका function odd है या even है तो अगर odd निकल जाए तो आपको a 0 and an calculation नहीं करना पड़ेगा सिर्फ bn से आपका answer आजाएगा अगर आपका function even आजाएगा तो आपको क्या करना पड़ेगा सिर्फ a 0 and an का result चेक आप पूरिया series निकाल सकते है ठीक है तो यहाँ से हमें conclusion क्या मिला wait a second आप यहाँ से conclusion लिख सकते है जो है conclusion यो है आपका f of x एक है इक्वाल तो A 0 बाइ 2 plus summation A n cosh n pi x divided by L एक है for event function क्योंकि यहाँ पर क्या था bn हमारा 0 हो रहा है तो एक चीज़ देखिए इसमें सिर्फ cos का time है तो इसको हम क्या कह सकते है cos series भी कह सकते है और यह तो होगी आपका पहला conclusion and दूश्रा function of x equal to हो जाएगा आपका summation bn sin n pi x divided by l और किसके लिए odd function के लिए क्योंकि हमने देख लिए कि a0 and an हमारा क्या होता है 0 होता है और bn हमारा not equal to 0 होता है तो for odd function यह कैसा series बन रहा है यह sin series बन रहा है तो एक चीज़ देख लीजिए अगर हमारा event function हो तो वो एक cos series देगा हमें और एक odd function हो तो वो हमें सिर्फ science series ही देगा तो यह दोनों conclusion से आप बहुत ही बार question में exam में दिया हो question सिर्फ उसका जो mcq में जो आपको option दिया गया है उसको ही देखकर आप answer भी निकाल सकते है तो हमने अभी तक तो बहुत सारे जो हमारा basic चीजे होता है 4-year series में कैसे कर सकते है किया क्या rule है वो हमने सिख लिए तो चलिए अब हम बहुत सारा question कर लेते हैं जिससे आपका basic के साथ साथ अब advance तक भी पहुंच जाएगे तो चलिए question कर लेते हैं तो आज का जो पहला question है वो है question आपको दिया गया है function of x equal to x ठीक है point courier series courier series for limit आपको दिया गया है 0 greater than x greater than 2 pi ठीक है तो question कुछ ऐसे exam में आता है यह question तो आपको कोई भी exam में नहीं पूचेगा क्योंकि यह बिल्कुली basic question है लेकिन इससे आपका basic बहुत हट तक clear हो जाएगा ठीक है तो आपका function जो है वो x है आपको fourier series उसका निकालना हो ठीक है तो हमारे जो fourier series होता है वो कैसा होता है function of x a0 by 2 plus summation n equal to 1 to infinite a n cos n pi x divided by l ठीक है plus summation n equal to 1 to infinite p n sin n pi x divided by l यह होता है हमारा fourier series का explain अब इसमें हमारा जो coefficient होता है a0, a n and b n इन तिनों को हमें find करना होगा ठीक है तो चली यह 0 को find कर लेते यह 0 को find करने का हमारा तरीका किया था 1 by l minus l 2 l function of x t x अब देखिए हमारा limit किया है 0 to 2 pi तो 2 l हमारा हो गिया 0 plus 2 pi जो equal हो यह 2 pi का अब l हमारा क्या निकल के आया l निकल के आया 2 pi by 2 equal to pi तो l है आपका pi तो just value put कर देखिए तो l के जगा pi limit आप put कर देखिए limit क्या होगा 0 to 2 pi function x है हमारा x और dx तो value हमने put कर देखिए आप इसका integration निकाल लेते हैं तो 1 by pi x का integration क्या होगा x square by 2 limit 0 to 2 pi तो आप value put कर देते हैं तो हमें क्या मिला 1 by pi into x square के जगा 4 pi square divide by 2 तो आपको आखिर में answer क्या मिला 2 2 कर जाएगा यहाँ पर 2 रहे जाएगा और pi से square कर जाएगा तो आपको मिलेगा 2 pi तो आपको a 0 मिल गया 2 pi अब आगे बढ़ते है a n a n हमारा क्या है 1 by l limit minus l 2 l function of x cos n pi x divide by l t x तो चली value put कर देते हैं l के जगा हमारा आ जाएगा pi limit है आपका 0 to 2 pi function x है आपका x and cos l के जगा अगर pi बैठा दे तो pi pi आपस में कट जाएगा तो आपको मिलेगा cos n x t x यह आपको मिल गया अब इसका integration कर लेते हैं तो x and cos n x है तो हमारा form क्या था liate form तो इसमें किसका होगा पहले पहले cos का होगा फिर x का होगा तो 1 pi pi आपका बहार रहे जाएगा तो x जैसा का जैसा और cos का क्या हो जाएगा sin n x और divide by n plus यहाँ पर क्या होगा x का derivative हो जाएगा derivative से आपको क्या मिलेगा 1 मिलेगा छोड़ी इसको धीरे-धीरे से कर लेते हैं क्या होगा यहाँ पर integration u v का क्या तरिका था dx y dx हो जाएगा और cos n x dx यह था आपका तो यहाँ से आपका मिलेगा 1 by pi यह हो जाएगा आपका x by n sin n x plus यह क्या देगा 1 यह 1 देगा और यहाँ पर sin n x dx इहाँ पर एक गलती होगी यहाँ पर minus होगा ठीक है कहाँ पर wait a second यह दोनो wait तो थोड़ा से change कर लेते हैं तो यह क्या होगा यह minus होगा और यह भी आपका minus होगा ठीक है तो यह भी आपका minus होगा तो यहाँ से आपको n में क्या मिल रहा है 1 by pi x by n sine n x यहाँ पर n आएगा minus minus प्लास होगा क्योंकि sine का integration हमें क्या देता है minus cos तो cos n x divide by n square limit 0 to 2 pi यहाँ पर भी 0 to 2 pi यहाँ पर भी 0 to 2 pi आपको देगा तो चलिए अब value पूट कर देते हैं तो a n आपको क्या मिला 1 pi तो आपका बाहर ही है तो 2 pi by n sin n into 2 pi फिर 0 divided by n sin 0 plus cos 2 n pi इवाइड बाइ n square and minus cos 0 n square यह value put कर दिया हमने limit का तो यहाँ से क्या मिल रहा है 1 by pi यह पहला तो 0 हो जाएगा क्योंकि sin n pi हमें क्या देता है 0 देता है हमने पहले सिख लिया फिर 0 minus 0 क्योंकि यहाँ पर 0 है plus cos 2 n pi हमें क्या मिल रहा है हमें मिल जाएगा 1 ठीक है 1 divided by n square minus 1 divided by n square यह आपको मिल जाएगा ठीक है तो यहाँ से आपको n तक आपको क्या मिल रहा है n आपको मिल रहा है 0 ठीक है तो a n आपका हो गया 0 a 0 हो गया आपका 2 pi अब बाड़ी है bn का ठीक है तो चलिए bn निकाल लेते है bn आपका formula क्या था 1 by l minus l to l function of x into sin n pi x divided by l tx तो चलिए value put कर लेते है l है हमारा क्या pi है ठीक है तो value put कर लेते हैं 1 divided by pi limit 0 to 2 pi function है आपका x and sin nx tx यह हो गया आपका अब इसके integration कर देते हैं तो हमें क्या मिलेगा 1 by pi तो आपका बाहर ही रहेगा x रहे जाएगा sin का होगा x by n cos nx ठीक है फिर यहाँ पर एक साद हम कर लेते हैं आखिर में answer क्या मिलेगा sin nx divided by n square ठीक है limit क्या हो जाएगा 0 to 2 pi तो चली इसमें value पूट कर देते हैं तो 1 by pi minus 2 pi by n cos 2 n pi 2 n pi और फिर minus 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 plus हो जाएगा यहाँ तो 0 देगा क्योंगी x के जाएगा 0 बैठा दे तो हमें फूटा 0 मिलेगा plus sin 2 n pi divided by n square minus sin 0 divided by n square तो यह हो गया हमारा value बैठाने के पाथ तो हमें आखिर में क्या मिला 1 by pi यह क्या हो जाएगा minus 2 pi by n cos 2 n pi हमें क्या देगा sorry minus 1 देगा sorry 1 देगा तो 1 plus 0 plus 0 plus 0 2 n pi हमें 1 देगा तो चलिए अब क्या मिलेगा हमें 1 by pi into minus 2 pi by n तो end में हमें जो answer मिल रहा है बो है minus 2 by n तो हमें क्या क्या value मिला a 0 हमें मिला 2 pi n हमें मिला 0 and b n हमें मिला minus 2 by n यह तीनो value आपको मिल गया one second तो अब चलिए Fourier series मना लेता है f of x हमारा क्या होता है a 0 by 2 plus summation n equal to 1 to infinite a n cos n pi x divided by l plus summation n equal to 1 to infinite b n sin n pi x divided by l ऐसा था हमारा Fourier series का basic form तो अब हमें क्या करेंडा परका है series इसमें value पूट करते है तो a 0 हमारा 2 pi है तो 2 pi divided by 2 मिलेगा सिर्फ pi n तो 0 है मतलब यह पुड़ा का पुड़ा टाम हमारा 0 हो जाएगा pi plus 0 plus यह क्या हो जाएगा सामेशन n equal to 1 to infinite b n के जगा हमें क्या लिखेंगे b n के जगा हम लिखेंगे minus 2 by n तो minus 2 by n sin l के जगा pi तो n x तो यह आपको मिल गया अगर इसको भी हम expand करेंगे तो हमें क्या मिलेगा pi plus sorry minus common ले लेता है तो हमें क्या मिलेगा pi minus और 2 भी common ले लेता है तो 2 तो यहाँ पर अगर 1 बैटा दे तो हमें क्या मिलेगा sin x plus sin 2x by 2 plus sin 3x by 3 plus sin 4x by 4 एंड ऐसे ही यह आगी continue होगा तो देखिए हमने function of x को कैसे sin and cos के जो series होता है यह form होता है उसमें हमने लिख दिया तो यह आपका आगया Fourier series तो ऐसे हम coefficient निकालने से हमारा Fourier expense आपको मिल जाएगा ठीक है तो आगे बैठते हैं next question के तरब तो next question आपका जो है आपको दिया गया है wait a second आपको question है function of x equal to minus k for किसकी limit के लिए minus pi less than x wait less than x less than 0 ठीक है and k for limit 0 less than x less than 5 ठीक है और आपको question दिया गया है find 1 minus 1 by 3 plus 1 by 5 sorry minus 1 by 7 minus 1 by 7 plus dot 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 तो इसका value आपको find करना है तो पहले तो हमें क्या करना होगा हमें इसको foria series में expand करना होगा तो चली इसको expand कर लेते हैं लेकिन यहाँ पर देखिए हमें 2 value दिया है और 2 limit दिया गया है लेकिन हमें तो एक value और एक limit के लिए पता है कैसे करेंगे तो कोई बात नहीं कर लेते हैं तो हमारा function of x minus k है किस limit के लिए minus pi less than x less than 0 और function of x है क्या k किस limit के लिए 0 less than x less than pi के लिए तो अब हम क्या करेंगे हम a0 पहला जो हमारा coefficient है उसको निकाल लेते हैं तो हमारा जो 2L है वो क्या होगा आपका minus pi to pi तो आपको क्या मिलेगा minus pi देखिए यह अगर आपका axis हो जाए ठीक है यह आपका origin और यहाँ पर आपका minus pi है और यहाँ पर आपका plus pi है तो इन दोनों का distance आप क्या कह सकते हैं यहाँ से यहाँ तक एक pi और यहाँ से यहाँ तक distance pi मतलब 2 pi ठीक है तो al आपका क्या हो गया al हो गया हमारा pi तो आप value put कर लेते हैं 1 divided by pi limit कहां से कहां तक यहाँ पर देखिए दोनों limit है दोनों के लिए दोनों value है तो दोनों limit को put कर देंगे minus pi to 0 के लिए function of x dx plus 1 by pi यहाँ पर क्या होगा 0 2 pi function of x dx यह हो जाएगा तो value put कर देते हैं 1 pi दोनों में common ले लेते हैं तो हमें क्या मिलेगा minus pi to 0 यहाँ पर हो जाएगा आपका minus k dx और यहाँ पर आपका हो जाएगा 0 to pi k dx ठीक हैं यह आपका आगे है integration चलिए अब इसका integration निकाल लेते हैं तो क्या होगा 1 by pi यहाँ पर आपका sorry wait a second यहाँ पर आपका क्या आएगा answer minus k x limit minus pi to 0 plus यहाँ पर k x limit 0 to pi यह आगया अब इसमें value put कर देते हैं तो हमें क्या मिलेगा 1 by pi तो आपका common है तो minus minus end यहाँ पर 0 पहले put होगा तो यहाँ पर आपका मिलेगा minus 0 फिर minus minus plus और minus pi x plus pi x और minus 0 यह होगी आपका value तो calculation से हमें क्या मिल रहा है 1 by pi minus pi x plus pi x तो आपको आखिर में answer क्या मिल रहा है 0 तो a 0 आपका आगया 0 अब बारी है a n का तो a n next page पे चले जाते है तो a n आपका क्या होगा 1 by pi limit दोनों भागों में divide होगा तो wait a second तो पहले है minus pi to 0 function of x क्या है k and यहापर क्या आएगा हमें cos nx dx and दूसरे के लिए pi to 0 k cos nx dx ठीक है यह आपको मिल गया अब इसका value निकाल लेते हैं तो हमें क्या मिलेगा 1 by pi तो यहापर cos है तो उसका integration हो जाएगा तो क्या मिलेगा minus k sin nx divided by n limit minus pi to 0 plus यहापर क्या होगा k sin nx divided by n limit pi to 0 dx ठीक है यह आपका हो गया तो अगर हम value put कर दें तो हमें क्या मिलेगा 1 by pi तो आपका common है तो minus k sin 0 divided by n plus k sin minus n pi divided by n plus यहापर 0 to pi था न 0 to pi 0 to pi and यहापर भी 0 to pi ठीक है तो हमें क्या मिलेगा k sin n pi divided by n plus k sin n 0 divided by n अब sin 0 मतलब यह तो 0 0 हो जाएगा तो यह दोनों time कर जाएगा तो बचा क्या k sin minus n pi and k sin n pi तो आपको पता है sin हमारा कैसा function है sin हमारा odd function है मतलब sin minus x equal to हमें क्या मिलेगा minus minus sin x यह मिलेगा तो यहापर under minus है तो बहो बाहर आ जाएगा तो 1 by pi minus k sin n pi divided by n plus k sin n pi divided by n तो यह दोनों आपस में कर जाएगे तो आपको क्या मिला आपको answer में मिला 0 तो देखिए इसमें क्या है a 0 भी 0 आ रहा है a n भी 0 आ रहा है तो अब एक बाद check कर लेजिए देखिए हमारा function क्या था function था f of x minus k and k kis limit के लिए minus pi x 0 and 0 x pi a 0 हमने निकालनी अब बाड़ी है bn का तो चले bn निकाल लेते हैं तो bn क्या होगा 1 by pi इसमें दोनों limit आएगा wait तो minus pi to 0 यहां पर क्या आजाएगा minus k sin n x dx plus 0 to pi k sin nx dx top चले इसका integration निकालनी लेते हैं तो क्या मिलेगा हमें 1 by pi यहां पर क्या आजाएगा plus क्यूंकिए sin का हमारा integration निकालनी निकालनी था cos minus cos क्या होगा इसके लिए minus pi to 0 और इसके लिए आपका 0 to pi अब value put कर देते हैं हमें क्या मिलेगा 1 pi तो आपका common है तो k cos 0 divided by n minus k cos n pi divided by n minus k cos n pi divided by n plus k cos 0 divided by n यह आपको मिल गया तो चलिए अब value निकाल लेते हैं यहां से हमें क्या मिलेगा अब value लिक लेते हैं तो value क्या मिलेगा हमें 1 by pi और cos 0 तो हमें 1 देगा तो k by n तो अब देखें cos हमारा क्या सब फंक्शन है cos हमारा event function तो event function का मतलब f of minus x हमें क्या देगा f of x देगा तो cos of minus n pi हमें क्या देगा cos n pi तो minus k cos n pi divided by n minus k cos n pi divided by n यहां पर फिर से हमें क्या मिलेगा k by n तो यह आपको मिल गया अब हमारा cos n pi हमें क्या देता है minus 1 2d per n तो 1 by pi और 2k by n minus 2k cos n pi divided by n हमें यह मिल रहा है तो यहां से हम 2k by n को common ले सकते हैं तो हमें क्या मिलेगा 2k divided by n pi बहर pi था और अंदर क्या रह रहा है 1 minus cos n pi तो cos n pi हमारा क्या है wait a second हम यहां पर fish से लिग ले कि b n हमें मिल रहा है 2k by n 1 minus cos n pi यह है हमारा b n का फ्याल अब cos n pi हमें क्या देता है 2k by n 1 minus minus 1 whole to the power n यह आपको मिल गया अब n अगर हमारा n अगर हमारा क्या हो even हो तो हमें value क्या मिलेगा अगर even हो जाए तो यह अंदर का minus 1 सिर्फ 1 रह जाएगा तो 1 minus 1 हमें क्या देगा 0 देगा तो b n हमारा क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा क्यूंकि 2k by n 1 minus 1 अपको अंदर मिलेगा जो equal to 0 होता है अब n equal to अगर हमारा odd हो तो हमें क्या मिलेगा b n odd होने से क्या होगा यह minus 1 रह जाएगा तो अंदर 2k by n 1 plus 1 हो जाएगा तो यहाँ से आपको क्या मिलेगा 4k by n आपको मिलेगा तो n अगर even हो तो आपको मिल रहा है 0 अगर odd हो तो आपको मिल रहा है 4k by n तो चलिए अब fourier series निकाल लेते हैं तो fourier series निकाल लेके लिए हमारे a 0 तो आया आपका 0 ठीक है a n आपका आया क्या 0 and b n आपका आया fourier divided by n pi और n equal to sorry odd के लिए निकला था था wait a second odd के लिए fourier n pi यहाँ पर एक pi होगा pi क्या होगा 2k by n pi हाँ pi तो होगा यहाँ पर भी pi होगा और यहाँ पर भी pi होगा तो 4k by n pi for odd n equal to odd तो आप fourier series लिए लिए लेते हैं fourier series f of x समाना क्या होगा bn का value है तो शामेशन n equal to 1 2 infinite bn sin n pi x divided by l यही form आएगा क्योंकि हमारा a0 and an to 0 है तो आपको क्या मिलेगा समेशन n equal to 1 2 infinite bn आपका है 4k divided by n pi and dot sin n और l अगर pi बैटा दे तो हमें क्या मिलेगा n x यह आपका होगे आप इसको थोड़ा से expand करके लिख ले तो 4k by pi तो आपका common आ जाएगा ठीक है तो अंदर क्या आएगा सिर्फ odd के लिए हम लिखेंगे क्योंकि event के लिए तो 0 हो जाएगा तो हमें क्या मिलेगा sin x plus sin 3x by 3 plus sin 5x by 5 plus sin 7x by 7 and ऐसे ही यह odd number लिखा जाएगा इसके बाद तो यह आ गिया आपका function of x function of x आपका क्या है 4k divided by pi sin x plus sin 3x by 3 plus sin 5x by 5 and ऐसे ही यह odd number तो यह आपको Fourier expansion आपको मिल गया अब हमें question में क्या दिया गया था अब हमें question में पूछा गया था कि इसको आपको find करना होगा कि 1 minus 1 by 3 1 plus 1 by 5 minus 1 by 7 यह आपको find करना है तो चले find कर लेते हैं अब देखी यह जो function है अगर हम put cut दे for x equal to pi by 2 ठीक है तो अब एक्स के जगा हम अगर pi by 2 लिखे तो हमें क्या मिलेगा a for pi by 2 आपको क्या मिलेगा 4k by pi अंदर क्या आएगा sign pi by 2 plus 1 by 3 sign 3 pi by 2 plus 1 by 5 sign यहाँ पर क्या आएगा 5 pi by 2 अगर हम इसका value लिखे तो हमें क्या मिलेगा 4 k by pi sin pi by 2 आपको क्या देता है 1 देता है ठीक है sign 3 by 2 क्या देता है minus 1 देता है तो यहाँ से 1 minus 1 by 3 sign 5 by 2 आपको क्या देता है plus 1 देता है तो 1 by 5 7 pi by 2 आपको क्या देगा minus 1 देगा तो 1 minus 1 by 7 ऐसे यह आगर continue होता जाएगा तो दीखे यह जो आपको बीच बाला हिस्सा मिला 1 minus 1 by 3 plus 1 by 5 minus 1 by 7 यह कुछ question की तरह ही लग रहा है जिसको आपको find करना गया था 1 minus 1 by 3 plus 1 by 5 minus 1 by 7 यही तो था तो इसलिए इस form को पाने के लिए हमने x equal to pi by 2 put किया था तो आपको यह मिल गया और आप यहां से क्या लिख सकते हैं तो यह तो form आपको मिल गया अब हमें करना क्या होगा यह है हमारा function of pi by 2 तो अब इसको इस तरह के से लिख सकते हैं की wait a second 1 minus 1 by 3 plus 1 by 5 minus 1 sorry इसको अच्छी से लिख ले wait a second तो इसको लिख लेते हैं हमें क्या मिल रहा है 1 minus 1 by 3 plus 1 by 5 minus 1 by 7 plus dot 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 equal to हमें क्या मिलेगा pi by 4 ठीक है क्यों pi by 4 ठीक है तो एक चीज़ नोटिस कीजिए हमने x के जगा क्या value put किया pi by 2 और हमारे जो question था next page पर चले जाते हैं तो आपको किस region में रह रह रहा है इस region में 0 to pi के अंदर तो हमारा function of x का क्या value देगा k देगा ठीक है तो यहां पर देखिए यह आपको क्या देगा k देगा तो k लिख सकते इसको तो k अगर आपस में cut जाए तो आपको क्या मिलेगा यह form मिल जाएगा और एक बार बता देखिए आपको question में क्या form दिया गया था आपको question में यह question दिया गया था function of x-k किस के लिए minus pi 2 0 और k था 0 to pi अब हमें इस form को लाने के लिए हमें x क्या लिए न था pi by 2 और pi by 2 किस region में बैट रहा है 0 और pi के अंदर और 0 pi के अंदर हमारा है function of x का क्या value था k का value था तो function of x के जगा हम क्या लिख सकते है k लिख सकते हैं तो वही लिख दिया हमने function of x या फिर function of pi by 2 के जगा हम k लिख दिया अब left side पे अपना k है और right side पर भी आपका k है तो k के अपस में cut जाएगा तो अगर आप यह 4 pi का term इस side ले आए तो आपको क्या मिलेगा pi by 4 मिलेगा तो यही है आपका answer ठीक है तो आपको इसका value find करना था तो आपको मिल गया pi by 4 ठीक है तो यह question आपसे solve हो गया अब चलिए आगे बढ़ते हैं next और एक question कर लेते हैं जो है तो next जो question है आपका वो है आपको question में दिया गया है function of x जो है आपका x cube आपको find करना है for minus pi less than x less than pi ठीक है तो यह आपको find करना है x cube का अब देखिए यह question आप कितने easy तरीकों से कर सकता है ठीक है तो देखिए आपको function of x क्या देया गया है x cube अगर आप f of minus x करें तो आपको क्या मिलेगा minus x का cube जो आपको क्या देगा minus x की देगा तो यह कैसा function हो गया यह एक odd function हो गया odd function और odd function में आपको क्या पता है कि अगर आपका function निकला odd function तो rule क्या था rule था a 0 आपका होगा 0 a n आपका होगा 0 and b n आपका होगा not equal to 0 तो देखिए इस question में आपको a 0 and a n find ही नहीं करना पड़ेगा सिर्फ b n से आपका question solve हो जाएगा ठीक है तो चलिए अब b n निकाल लेते हैं b n कैसे निकालेंगे 1 by l integration minus l to l function of x sin n by x divided by l t x अब हमारा limit किया था limit था minus pi to pi तो 2l हमारा क्या है pi plus pi equal to 2pi अब देखिए इसको pi plus pi क्यों ले अगर मालीजिए यह आपका grab हो गया तो इन दोनों के अंदर distance क्या है दोनों की अंदर distance 2pi है तो यही जो distance है यही है हमारा 2l तो इसलिए हम pi plus pi कर रहे हैं तो अब हमारा l क्या निकल के आएगा l हमारा आएगा pi तो चलिए अब value put कर दे तो हमें क्या मिलेगा 1 by pi integration कहां से है minus pi 2pi function of x क्या है हमारा x cube और sin nx हो जाएगा dx तो चलिए अब इसका integration कर लेते हैं तो हमें क्या मिलेगा इसका integration थोड़ा सा top होगा तो चलिए integration निकाल लेते हैं हमें integration क्या मिलेगा तो 1 by pi तो हमारा बाहर रहेगा अब sin का integration होगा तो minus x cube cos nx divided by n limit minus pi 2pi then क्या होगा यहाँ पर plus आ जाएगा x cube का आपको क्या मिलेगा 3x square and यहाँ पर क्या आएगा cos nx dx divided by n यह आपको मिल जाएगा तो अब क्या होगा इसका integration होगा इसमें minus pi 2pi तो चलिए अब इसका integration कर ले तो 1 by pi triple bracket x cube इसको रहने दे लास्ट में हम value करेंगे तो cos nx divided by n minus pi 2pi अब यहाँ पर क्या होगा plus 3x square sin nx divided by n square limit क्या होगा minus pi 2pi और यहाँ पर आपको क्या मिलेगा wait a second यहाँ पर आपको मिल जाएगा minus और integration होगा क्या 6x का 6x और cos nx divided by n cube tx limit minus pi 2pi अब फिर से इसका integration होगा तो आपको क्या मिलेगा 1 by pi तो आपको बाहर रहे गया minus x cube cos nx divided by n plus 3x square sin nx divided by n square minus क्या पर क्या होगा यहाँ पर पहले 6x sin nx divided by n4 plus sin plus होगा क्योंगी cos से sin फिर sin से cos और यहाँ पर 6 cos nx divided by n6 यह आपका आ जाएगा limit होगा minus pi 2pi तो चलिए आप इसमें value पूट कर देते हैं अब देखिए जो हमारा sin का time है बो तो आपका क्या हो जाएगा वो आपका 0 हो जाएगा क्योंकि sin pi हमारा क्या देता है sin pi हमें 0 देता है तो यह दोनों time आपस में कट जाएगा मतलब 0 हो जाएगा तो यहाँ साब को क्या मिल रहा है 1 by pi minus x cube cos nx divided by n और एक क्या मिल रहा है plus 6 cos nx divided by n6 limit आपका minus pi 2pi तो चलिए value फूट कर लेते हैं तो 1 by pi यहाँ पर minus pi cube और cos n pi हमें क्या देगा minus 1 to the power n divided by n फिर plus यहाँ पर क्या आएगा minus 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 plus and again minus तो यहाँ पर minus हो जाएगा तो wait a second यह आपका minus हो जाएगा और pi cube minus 1 whole to the power n divided by n फिर क्या आएगा 6 और minus 1 whole to the power n divided by n to the power 6 फिर क्या हो जाएगा यहाँ पर फिर से plus हो जाएगा क्योंकि इसमें कोई x का time नहीं है तो 6 minus 1 whole to the power n, n6 यह आपका हो जाएगा यह time तो देखिए एक चीज़ क्या होगी आपका यह दोनों आपस में कर जा रहे हैं ठीक है यह यह दोनों कर जाएगा ठीक है क्योंकि यह जो आपका minus pi है, cause हमारा कैसा function है? बहुत even function है तो इसलिए बहुत minus खा जाएगा, तो इसलिए दोनों एक ही जैसे मदलब minus plus में आ रहा है और आपस में कर जाएगा, तो आपको क्या मिल रहा है? 2 by pi n, यह आपको मिल जा रहा है और pi cube, ठीक है? एक minus pi cube, और minus 1 whole to the power n, तो pi cube को अगर बहार ले जाए तो हमें क्या मिलेगा? minus, यह pi और क्यों कर जाएगा, तो 2 pi square divided by n, minus 1 whole to the power n, यह आपको मिल जाएगा? तो चलिए, तो n अगर आपका even हो, तो यह क्या हो जाएगा? यह अंदर बाला plus 1 हो जाएगा, तो आपको क्या मिलेगा? bn equal to minus 2 pi square divided by n मिलेगा, अगर n आपका odd हो, तो आपको bn क्या मिलेगा? bn आपको मिल जाएगा, यह फिर minus आजएगा, minus minus 1 हो जाएगा, तो 2 pi square divided by n, यह आपको मिल जाएगा, तो यह आपको मिल गया bn, तो चलिए, अब सीरीज में इसको लिग लेते हैं, तो आपको आखिर में क्या मिल रहा है? function of x equal to summation n equal to 1 to infinite bn sin nx, तो अब इसमें value पूट कर दें, तो हमारा क्या आ रहा था? bn अगर, event के लिए, event के लिए हमारा आ रहा था, wait a second, check कर लेते हैं, event के आ रहा था, minus 2 pi square by n, तो minus 2 pi square by n, और odd के लिए, odd के लिए आपका आ रहा था, 2 pi square divided by n, तो value पूट कर देते हैं, तो 2 pi square हम बाहार लिख लेते हैं, तो हमें मिल रहा है क्या? पहले odd आएगा, तो इसलिए, sin x, फिर minus sin 2x by 2, फिर sin 3x by 3, minus sin 5x by 5, एंड यह आगे ऐसा ही continue होगा, तो देखिए, यह आ गया आपका answer, तो ऐसे आपको आ गया, कैसे आप एक function को Fourier में, Fourier series में expand कर सकते हैं, कैसे आप उसको shine and cost के function में लिख सकते हैं, तो आज का class यही तक, इसके बाद हम next class में Fourier series को complete कर लेंगे, और उसमें कैसे complex function का Fourier series निकाल सकते हैं, हाब range के लिए कैसे निकाल सकते हैं, वो हम सीख लेगें, तो आज का class यही तक, thank you, and आखिर में एक चीज, यह रहा हमारा channel का last 28 days का report, जहां जो student हमारा lecture देखते हैं, उन्हें 70% है not subscribe, so, हमारे साथ जूरे रहने के लिए, please subscribe our channel to support our work and community, okay, that's it, आज के लिए यही तक, thank you so much, मिलते हैं next class पर,